Hello and welcome to Dkguru tutorial. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, nta की ओर से ऑफिशियल वेबसाइट पे फाइनली आंसर की nta की ओर से रिलीज कर दिया गया है ugc net exam का। दोस्तों, अब स्टूडेंट्स बड़े बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं रिजल्ट का, और इस बार जो एग्ज़ाम हुआ है वहाँ पे दो एग्ज़ाम को मर्ज कर दिया गया था, जून 2021 के साथ साथ दिसंबर 2020 एग्ज़ाम को। ऐसे में स्टूडेंट्स के जहन में अब एक सवाल बार-बार घूम रहा है और वो सवाल ये है कि इस बार रिजल्ट 6% आएगा या फिर 12% आएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि रिजल्ट तो वैसे 12% आना चाहिए क्योंकि दो एग्जाम को आपने मर्ज किया है, लेकिन मुझे इस बात पे थोड़ा सा डाउट हो रहा है क्योंकि nta के ऊपर मैं बहुत ज़्यादा अधिक भरोसा करता नहीं हूँ, ये आपको पता है। और मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि इस बार nta 7-8% के आसपास रिजल्ट दे करके शांत रह जाएंगे। वो 12% रिजल्ट नहीं देने वाले हैं, ना तो वो 6% देंगे ना ही 12% देंगे। मुझे लगता है 6% और 12% के बीच का एक मार्ग निकाल लेंगे और 6-7% के आसपास रिजल्ट देकर nta शांत रह जाएंगे। तो मुझे इस बात पे पूरा पूरा शक है कि nta 12% result नहीं देंगे, इसीलिए अभी से आप लोग इस विषय पे बात करना शुरू कर दो। अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे, हो सके तो ट्विटर के माध्यम से nta को बार-बार टैग करके लिखो कि ugc net exam चूंकि आपने मर्ज किया है तो आप दो एग्जाम का रिजल्ट दो, यानी कि 12% आप रिजल्ट दो। अलग-अलग प्लेटफॉर्म्स पे आप बात करना शुरू कर दो, शायद ये वाला काम कर जाए और nta शायद 12% रिजल्ट दे दे। मेरा व्यक्तिगत विचार ये है कि 12% रिजल्ट आना चाहिए, लेकिन मुझे लगता है कि nta ऐसा नहीं करने वाले हैं। आपका क्या राय है आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही साथ आपका जो भी इस विषय पर थॉट है वो आप कमेंट बॉक्स में खुलकर रखें, ट्विटर पे खुल के रखें, nta को मैसेज करें। साथ ही साथ लोकतांत्रिक तरीके से आप अपना आवाज़ जरूर उठाएं। Thank you, thank you very much. आप देख रहे थे DK गुरु ट्यूटोरियल।